Hello everyone and welcome back to Eynsomniacs Studios. मेरा नाम है जतिन और आज इस वीडियो में हम काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक को तो डिस्कस करेंगे, लेकिन साथ में ये टॉपिक काफी खतरनाक होने वाला है, बिकॉज यहाँ पे टॉपिक में तो आपने देख लिया है कि क्या है, टाइटल में आप देख चुके हो कौन सा प्रोसेसर बेस्ट है musicproduction के लिए। हाँ जी, प्रोसेसर प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दिखाऊंगा आपको, पूरा डेमोन्स्ट्रेट करूंगा। एंड ये वीडियो देखने के बाद आप अपना जो प्रोसेसर है, चाहे वो लैपटॉप का हो या फिर वो डेस्कटॉप का हो, आप एकदम राइट प्रोसेसर चूज करोगे। तो भैया सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन तब होता है कि जब आप डिसाइड करते हो कि musicproduction अब करना है, अपना जो लेवल है थोड़ा सा अप करना है, हमें चाहिए एक नया पीसी या फिर एक नया लैपटॉप। अब चलो पहले तो ये डिसाइड करो कि इन दोनों में से क्या लेना है। देन उसके बाद आपके पास एक और ऑप्शन आता है, आई मीन दो ऑप्शन आते हैं, इंटेल के प्रोसेसर लेने हैं या फिर राइजन के प्रोसेसर लेने हैं। चलो वो भी डिसाइड कर लिया। उसके बाद राइजन अगर करा है तो राइजन में कौन सी सीरीज, राइजन 3, 5, 7, 9 कौन सा। अगर आप इंटेल चूज करते हो सो वहां पे भी सीरीज है, आई सीरीज है, I three, I five, I seven, I nine. तो भैया इतनी सारी कंफ्यूजन, कैसे डिसाइड करें कि musicproduction के लिए कौन सा बेस्ट होगा। आपने आज से पहले बहुत वीडियोस देखी होंगी, ये अच्छा है, ये अच्छा है, लेकिन आज इस वीडियो में मैं आपको प्रैक्टिकल एग्जाम्पल दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को कर दो अभी के अभी लाइक, और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, बिकॉज इसी टाइप के वीडियोस मैं लेकर आता रहता हूं। लेकिन यार आप लोग चैनल को सब्सक्राइब का तो पता नहीं, लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हो। सो इस वीडियो को एटलीस्ट हंड्रेड लाइक्स तो मिल जाने चाहिए यार। अगर हंड्रेड भी नहीं मिले ना तो यार ये बात गलत है, मैं नहीं बना रहा वीडियो, मैं जा रहा हूँ। लौट के बुद्धू घर को आए, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे एंड मैं आपको दिखाता हूँ कि एग्जैक्टली कैसे आप समझोगे। तो ये है प्रोजेक्ट, एक बार इसको सुनते हैं। यहाँ पे मास्टरिंग करी है मैंने, अच्छी खासी हैवी प्लगइन्स मैंने यूज करी हैं। सुनते हैं कैसा साउंड कर रहा है। आपके सामने है सीपीयू यूजेज जो है हमारी वो 89% तक जा रही है, वो रेड हो रहा है, साथ में क्रैकलिंग साउंड भी आ रही है। अब आपको लग रहा होगा कि यार मैं सिस्टम कोई थोड़ा सा लो कॉन्फ़िगरेशन का यूज़ कर रहा हूँ, तो चलो सबसे पहले मैं आपको अपने सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन भी दिखा देता हूँ। ये आप देख सकते हो प्रोसेसर मेरा है I nine ninety nine hundred K, that is ninth generation, Intel I nine ninth generation processor है। इसकी जो फ्रिक्वेंसी है, स्पीड है 3.60 गीगाहर्ट्ज़ है, थर्टी टू जी बी मैंने रैम यूज़ करी है। बाकी और जो एस एस डी स्टोरेज है उससे आपको मतलब नहीं है, इसको कर देते हैं close. Thirty two G B RAM, I nine processor, उसके बाद भी क्रैकल साउंड कर रहा है। क्या इतना हैवी प्रोजेक्ट है सही में? एक बारी फिर से प्रोजेक्ट पे चलते हैं एंड साथ में मैं ओपन करता हूँ टास्क मैनेजर। सो ये टास्क मैनेजर हो गया। परफॉर्मेंस पे आते हैं एंड इसको प्ले करते हैं।
यहाँ पे आप देख सकते हो 50% तक सीपीयू यूजेज जा रही थी, लेकिन अगर मैं यहाँ पे प्रोसेसेस में आता हूँ और इसको प्ले करता हूँ, एक काम करता हूँ इसको मैं प्ले ही रहने देता हूँ एंड साथ में वॉल्यूम को बंद कर देता हूँ। वॉल्यूम बंद हो गई, हमें बाहर साउंड नहीं आ रही है, आपको साउंड नहीं आएगी, लेकिन प्रोसेसिंग पीछे चल ही रही है। आप देख सकते हो 90% तक पहुंच रहा है। वापस आते हैं टास्क मैनेजर पे, तो आप देख सकते हो जो flstudio है, flstudio कितना कंज्यूम कर रहा है सीपीयू को 29-30% तक। बाकी जो रेस्ट ऑफ द अमाउंट है वो ओबीएस के थ्रू आ रहा है और जो मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग चल रही है वो हो रही है। सो 30-31% के अराउंड flstudio कंज्यूम कर रहा है। रैम को देखें, सो यहाँ पे रैम आई थिंक 25% है। कितना है भाई ये? 2.6 जीबी रैम कंज्यूम कर रहा है flstudio, flstudio, ठीक है। लेकिन अगर हम ओवरऑल देखें, सो अगर ओबीएस भी यहाँ पे जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग हो रही है वो भी प्रोसेसिंग हो रही है, क्रैकलिंग साउंड अभी भी है वो 90% पे है flstudio, आप सामने देख सकते हो। यहाँ पे सीपीयू यूजेज 50% के अराउंड है, तब भी क्रैकल साउंड क्यों हो रहा है? उसका रीजन जो आपका ऑडियो प्रोसेसिंग होती है वो एक चेन में होती है, सारी जो प्लगइन्स होती हैं वो चेन में होती है। एक बारी मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ से, ये मिक्सर है, मास्टर चैनल है, आप देख सकते हो। इस टाइप से Pro Q three, Simplon, Patcher, Poetic EQ, Shadow Hills mastering compressor, Bus Force, L two, Youlean loudness meter two, Span, इस टाइप से एक के बाद एक यहाँ पे प्लगइन्स हैं। सो ऑडियो प्रोसेसिंग एक के बाद एक होती है। आपने सुना होगा आपका जो सीपीयू होता है, प्रोसेसर होता है, इसको एक बारी मैं बंद करता हूँ। आपका जो प्रोसेसर होता है उसमें दो मेन चीजें होती हैं, एक कोर्स और साथ में उसकी स्पीड। अब भाई कितने कोर्स का प्रोसेसर चाहिए, कितनी स्पीड होनी चाहिए, musicproduction के लिए क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। मैं पहले भी वीडियो बना चुका हूं एंड अगेन फिर से बना रहा हूं। आई थिंक एक दो साल पुरानी वीडियो है वो जो मैंने पहले बनाई थी, अगर आप मेरे चैनल पे चेक करोगे तो मिल जाएगी। जो आपकी musicproduction की प्रोसेसिंग है, ऑडियो प्रोसेसिंग है, उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपकी पर कोर, एक कोर जो है आपके प्रोसेसर का उसकी स्पीड। जितनी स्पीड ज़्यादा होगी उतना आपको बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पे मैंने आपको दिखाया था जो मेरा सीपीयू है वो 3 पॉइंट समथिंग था, 3.6 गीगाहर्ट्ज था, लेकिन मैंने इसको ओवरक्लॉक कर रखा है। इसको मैं बड़ा कर देता हूँ, आप देख सकते हो ये है 3.60 गीगाहर्ट्ज, 5 गीगाहर्ट्ज तक ये बूस्ट हो सकता है। लेकिन यहाँ पे मैंने इसको सिर्फ एक कोर इसकी इसको ओवरक्लॉक किया हुआ है एंड यहाँ पे जो स्पीड है वो है 4.68 गीगाहर्ट्ज। हाँ जी, 4.68 गीगाहर्ट्ज। एक काम करते हैं, इसको मैं आपके सामने ही ओवरक्लॉक करता हूँ, इसको क्लोज करता हूँ। यहाँ से मैं अपना प्रोसेसिंग जो है मेरा एप्लीकेशंस उसको ओपन करता हूँ।
ईजी ट्यून, ये ऑरस का मेरा सॉफ्टवेयर है, इसके थ्रू मैं वन क्लिक से ओवरक्लॉक कर सकता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये सामने इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे सिर्फ एक कोर जो है वो फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे है, बाकी सारी डाउन है। अब मैं इसको ओवरक्लॉक कर देता हूँ सारी कोर्स। इसमें आठ कोर सोलह थ्रेड है ना, आठ की आठ कोर्स जो हैं वो हो जाएंगी फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे। फ़ैन की नॉइस मेरी बढ़ जाएगी, प्रोसेसिंग पावर बढ़ जाएगी, जो पावर कंजम्पशन है, इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन है, वो भी बढ़ जाएगा। सो ओके, ये हो चुका है। आप देख सकते हो यहाँ पे फ्रिक्वेंसी। इसको क्लोज कर सकते हैं, इसको भी क्लोज कर सकते हैं। वापस हम ओपन करेंगे टास्क मैनेजर, परफॉर्मेंस, आप देख सकते हो 4.97 गीगाहर्ट्ज़। अब एक बारी प्ले करते हैं, शायद ही कुछ फर्क पड़ा है। हेडफोन पे सुन लेता हूँ एक बारी। तो आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ भी ऐसा फर्क नहीं पड़ा है। क्यों नहीं पड़ा है? क्योंकि हमने जो ओवरक्लॉक करी है वो बाकी कोर्स करी हैं। पहले से ही एक कोर हमारी ओवरक्लॉक थी फाइव गीगाहर्ट्ज़ पे, दैट इज वाई यहाँ पे एक कोर जितना हैंडल कर सकती थी वो हैंडल कर रही है। अगर आपके सीपीयू, जो आपका सीपीयू है उसमें ज़्यादा कोर्स भी होंगे तब भी उतना फ़ायदा नहीं होगा। अगर आप सोच रहे हो आठ कोर ले लो, सोलह कोर ले लो या फिर इस टाइप के प्रोसेसर्स ले लो, आपकी जो ऑडियो प्रोसेसिंग है बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। बहुत अच्छे से आप अपना जो मिक्सिंग है वो कर पाओगे, मास्टरिंग कर पाओगे, बहुत अच्छे अच्छे प्लगइन्स ऐड कर पाओगे, हैवी प्लगइन्स ऐड कर पाओगे। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिकॉज जो क्लॉक स्पीड है वो सबसे मेजर रोल प्ले करती है। ऑन द अदर हैंड मैं ये नहीं कहूँगा कि बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है कोर्स, लेकिन आठ कोर सोलह कोर इतना बिल्कुल यूज़ नहीं है musicproduction में। जो क्लॉक स्पीड है वो ज़्यादा मायने रखती है आपके musicproduction में। आई होप आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। आप कोई भी प्रोसेसर ले सकते हो, AMD या फिर इंटेल। अब सीरीज़ की बात करें तो वो डिपेंड करता है आपके ऊपर। मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप बिल्कुल ही आई थ्री या फिर राइजन थ्री ले लो, बिकॉज सिर्फ musicproduction नहीं, बहुत सारी अदर चीज़ें भी हैं जो आपको साथ में करनी होती है, लाइक मल्टीटास्किंग। अभी भी ये जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, सो आपने देखा flstudio एंड पीछे स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए OBS ऑन था। तो मल्टीटास्किंग के लिए भी आपको कुछ कोर्स तो ज़रूर चाहिए ही होती हैं। लेकिन अगर आप Ryzen 5 एंड i5 पे भी musicproduction करते हो, मेक श्योर जो क्लॉक स्पीड है, क्लॉक स्पीड आपकी ज़्यादा होनी चाहिए। आजकल के टाइम में फाइव गीगाहर्ट्ज़ से ऊपर आपको अच्छी खासी क्लॉक स्पीड्स मिल जाती हैं। जितनी ज़्यादा क्लॉक स्पीड होगी उतनी ज़्यादा आप हैवी प्लगइन्स को ऐड कर पाओगे। आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छा लगा है सो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। अगर आपके मन में कोई डाउट्स हैं या फिर कोई क्वेरीज हैं तो कमेंट सेक्शन नीचे खुला है, आप मेरे से पूछ सकते हो। फिलहाल आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपसे बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।